नमस्ते गाइस, मेरा नाम है अभिमन्यु। स्वागत है आप सभी का speakurbanenglish में। दोस्तों, लाइफ में हमें बहुत बार इन तरीकों के सेंटेंसेस का यूज़ करना पड़ता है। जैसा कि अगर मैं कहूँ, गए तो नहीं थे, डरे तो नहीं थे, सोए तो नहीं थे, तो दोस्तों ये नहीं थे नहीं थे, इन तरीकों के सेंटेंसेस का यूज़ हम अपनी डेली कन्वर्सेशन में बहुत बार करते हैं। तो आज के वीडियो में दोस्तों यही सीखने वाले हैं, इन तरीकों के सेंटेंसेस को इंग्लिश में किस रूल के अकॉर्डिंग, किस स्ट्रक्चर के अकॉर्डिंग आप फॉर्म करते हैं। ठीक है दोस्तों, तो आइए दोस्तों इसका रूल देख लेते हैं। रूल देखिएगा बहुत ही सिंपल है। सबसे पहले आता है सब्जेक्ट, उसके बाद डिड नॉट, उसके बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, उसके बाद आएगा आपका ऑब्जेक्ट। लिख रहे हैं, लिखते समय कॉमा आता है, उसके बाद डिड, उसके बाद अगेन आपका सब्जेक्ट, वही सब्जेक्ट दोस्तों जो शुरू में यूज़ हुआ था, ठीक है, और लास्ट में क्वेश्चन मार्क। दोस्तों एक चीज़ ध्यान रखिएगा, इन तरीकों के जो सेंटेंस होते हैं ये आपके क्वेश्चन टैग के सेंटेंसेस होते हैं। ठीक है, क्वेश्चन टैग क्या होता है ये हम पहले भी काफ़ी वीडियोस में पढ़ चुके हैं। दोस्तों ध्यान रखिएगा, अगेन मैं वही बता रहा हूँ कि लिखते समय लास्ट में दोस्तों क्वेश्चन मार्क आता है एंड कॉमा भी आता है सेकंड वाला जो डिड है उससे पहले। ठीक है दोस्तों, अब इसे बेहतर समझेंगे हम कुछ एग्जाम्पल से। तो पहला एग्जाम्पल है दोस्तों आपका, डरे तो नहीं थे, डरे तो नहीं थे। दोस्तों डरे तो नहीं थे, इसको हम बहुत बार, इन तरीकों के सेंटेंसेस को हम बहुत बार ऐसा भी कहते हैं, डरे तो नहीं थे ना, लास्ट में ना लगा देते हैं, खेले तो नहीं थे ना, पढ़े तो नहीं थे ना। तो दोस्तों डरे तो नहीं थे, डरे तो नहीं थे ना, इन दोनों सेंटेंसेस का मतलब सेम ही होता है। ठीक है दोस्तों, ध्यान रखिएगा, दोनों का मतलब सेम ही है, कोई घबराने वाली बात नहीं है। ठीक है, तो देखिए डरे तो नहीं थे, इसे आप इंग्लिश में क्या लिखेंगे, you didn't get afraid did you, you didn't get afraid comma did you question mark. ठीक है, अगला है देखा तो नहीं था, या फिर क्या कह सकते हैं, देखा तो नहीं था ना, इसे इंग्लिश में क्या कहेंगे, you didn't see did you, you didn't see did you. दिक्कत तो नहीं हुई थी, दिक्कत तो नहीं हुई थी, इसे क्या कहेंगे इंग्लिश में, you didn't have trouble did you, you didn't have trouble did you. खाया तो नहीं था, खाया तो नहीं था, या फिर क्या कह सकते हैं, खाया तो नहीं था ना, खाया तो नहीं था ना, इंग्लिश में क्या कहेंगे, you didn't eat did you, you didn't eat did you. दोस्तों याद रखिएगा सेकंड डिड से पहले कॉमा लिखते समय और लास्ट में क्वेश्चन मार्क, क्योंकि क्वेश्चन टैग के सेंटेंसेज हैं। ठीक है, बोर तो नहीं हुए थे, बोर तो नहीं हुए थे ना, you didn't get bored did you, you didn't get bored did you. रुके तो नहीं थे वहाँ, रुके तो नहीं थे वहाँ, रुके तो नहीं थे ना वहाँ, रुके तो नहीं थे वहाँ, रुके तो नहीं थे ना वहाँ, दोनों का मतलब सेम है। इंग्लिश में कहेंगे you didn't stay there did you, you didn't stay there did you.
हूँ, होगा क्या इसे करने से, होगा क्या इसे खाने से, होगा क्या इसे सीखने से। तो दोस्तों होगा क्या, होगा क्या, इन तरीकों के सेंटेंसेस का यूज हम अपनी डेली कन्वर्सेशन में बहुत बार करते हैं। तो आज के वीडियो में दोस्तों यही सीखेंगे इन प्रकार के सेंटेंसेस को इंग्लिश में किस रूल के अकॉर्डिंग आप फॉर्म कर सकते हैं। तो दोस्तों बहुत ही सिंपल सा रूल है। रूल देखिएगा इन तरीकों के सेंटेंसेस को फॉर्म करने का। सबसे पहले आ जाएगा आपका what will happen by, what will happen by, उसके बाद वर्ब, उसके बाद आईएनजी, उसके बाद आपके अदर वर्ड्स और लास्ट में आ जाता है आपका क्वेश्चन मार्क। ठीक है दोस्तों, एग्जाम्पल से और बेहतर समझेंगे। देखिए पहला है आपका होगा क्या मिलने से, होगा क्या मिलने से, what will happen by meeting, what will happen by meeting. होगा क्या इसे सीखने से, होगा क्या इसे सीखने से, what will happen by learning this, what will happen by learning this. होगा क्या एक बात को बार बार बोलने से, होगा क्या एक बात को बार बार बोलने से, what will happen by speaking one thing again and again, what will happen by speaking one thing again and again. होगा क्या ज़्यादा पढ़ने से, होगा क्या ज़्यादा पढ़ने से, what will happen by studying a lot, what will happen by studying a lot. होगा क्या सबको बताने से, होगा क्या सबको बताने से, what will happen by telling everyone, what will happen by telling everyone.